Good morning student, मैं हूँ गुलाब सिराजपुद और लगातार कल से मेरे पास बहुत सारे बच्चे का काल या मेसेज आ रहा है कि सर दस तारीक तक का पीटी का फाम बराने का लाज़ डेट समापत हो चुका है अब आगे हमारे काउंसलिंग प्रक्रिया के बारे में जानकारी दीजिए या फिर आगे क्या होने माला है तेरा तारीक को सर बोला गया था कि कोई भी पास के क्रिसी महाविद जाले में जाकर के आप अपने डाकुमेंट को वेरिफिकेशन करा सकते हैं चुदा तारीक को आपका मेरिट लिष्ट निकलेगा लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हो पा रहा है अब आगे हमारे भवी सिके के साथ क्या होने माला है तो यह से बहुत सारे बच्चों के मन में क्वेशन आ रहे हैं इसका अंसर मैं आज आप लोगों को फिर से देने के लिए यूटूब चैनल के माध्यम से जुड़ा हूँ आप लोगे साथ और मैं आप लोगों से पुना निविदन करूँगा कि कोई भी बच्चे अगर हमारे यूटूब चैनल से अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये होंगे हमारे चैनल से नहीं जुड़े होंगे तो वो जल्दी से जुड़ जाईए क्योंकि एगरी कल्चर से रटेल जो करेंट अपडेट है लेटेस्ट जो नौटिफिकेशन है उसके बारे में हम आप लोग को जानकारी देते रहेंगे या देते रहते हैं तो मैं आज आप लोग को काउंसलिंग के आगे की प्रक्रिया के बारे में बताने माला हूँ जैसे कि आप सबको पता है दस तारीक को हमारे यूजी का जो काउंसलिंग के लिए जो डाकुमेंट सब्मिशन का जो लास डेट था डाकुमेंट सब्मिट करने का जो अंतिम समय था दस तारीक 10 सितंबर को वो समापत हो चुका है अब जो है 11 और 12 सितंबर दो दिन हमको समय मिला है कि अगर किसी बच्चे का डाकूमेंट सब्मिशन के बास अगर फीज जमा नहीं हुआ हो तो वो फीज जमा कर सकते हैं अगर फीज में किसी प्रकार का दिक्कत आ रहा हो या पहले फीज पेंडिंग दिखा दिया गया हो या फैल्ड दिखा दिया गया हो तो वो फीज जमा कर सकते हैं उसके बाद एक अभी नया नॉटिफिकेशन आया 13 तारीक से लेकर के 20 तारीक के बीज में हमको सोचना मिला था कि कोई भी पास की क्रिसी महाविध्यालय में जा करके अपने डाकूमेंट को सब्मिशन करना है वो डाकूमेंट हम सब्मिशन अब हमें करने की आवसकता नहीं है जिसमें कोरोणा पाज़ेटी बाद चुका है या फिर वहां पे कालेजेस को भी किसी कुछ कारा बस बंद कर दिया गया हो या 16 तारीक, 17 तारीक को एक notification आए कि ICR का exam होने वाला है ये सब को ध्यान में रखते हुए document verification का जो process है जो इसको बोलते है DOC आकर के बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि DVC क्या है DVC क्या है उसका full farm है document verification तो document verification अभी हमारा नहीं हो रहा है सबसे पहले एक merit rank बनेगा हमारे percent के अधार पर पर और merit rank बनने के बाद उसमें दावापत्ती लगेगा कि किसी के merit rank पर डाउट हो तो दावापत्ती लगा सकते है और merit rank बनने के बाद एक दावापत्ती होगा दावापत्ती clear होने के बाद पुना merit rank बनेगा और merit ring बनने के बाद finally 26 सितंबर को हमारा first counseling का जो college allotment वाला message आपके mobile पर message आएगा जिससे आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा college मिल रहा है उसके बाद college मिलने के बाद आपको document verification कराने के लिए 26 सितंबर के बाद आपको just college में मिलेगा उस college में जा करके direct आपको document verification कराना रहेगा या हो सकता है पहले जैसे होता था कि पहला दिन 0-1 ring से लेकर के 300 ring तक को बुलाते थे दूसरा दिन 300 ring से लेकर के 600 ring तक का दूसरा दिन 600 ring से लेकर के 1000 ring तक का ऐसा करके IGKB रायपूर में direct document verification करने के लिए बुलाते थे और फिर document verification कराने के लिए हमको एक अपने original सारे documents को लेकर के जाना पड़ता था और उसके साथ में एक दो self-attested photocopy लेकर के जाना पड़ता था हो सकता है ऐसी ही होगा या फिर हमारे जो college हमको मिलेगा वहाँ जाकर के verification कराना पड़ेगा यह भी picture clear नहीं हुआ है यहां तक का IGKB खुद अभी clear नहीं कर पा रहा है कि वो करना क्या चाह रहा है तो अभी हमें समय के साथ इंतजार करना पड़ेगा कि हमारा आगे कब procedure क्या होने वाला है और जो भी अगर नया update information रहेगा वो सारा चीज मैं आप लोगो WhatsApp के माध्यम से या फिर YouTube के माध्यम से आप लोगो बताते रहूंगा अभी हमारे agriculture वाले बच्चों को किसी भी प्रकार का घबरानी की जरूरत नहीं है अभी कोई भी नया notification नहीं आया है आप लोगो के लिए जैसी कोई नया सुचना रहेगा मैं आप लोगो एक मेसेज के माध्यम से जरूर बताऊंगा और जितने बच्चे PAT का फाम भरे हों हमारे इंद्रा गांधी क्रिसी विश्विद्याले में जो इस नातक पाठकरम के लिए काउंसिंग प्रक्रिया में जो बच्चे भाग ले रहे हैं या जो भाग लेने वाले ऐसे बच्चो प्रक्रिया के लिए इंद्रा गांधी क्रिसी विश्विद्याले में स्वता डाकूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए उपस्थित होना अनिवार किया गया था उसे कैंसिल कर दिया गया है आप लोगों को डाकूमेंट वेरिफिकेशन करने के लिए आवस्यक यगा